दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं senior women's one day trophy match के बारे में, जो कि दिल्ली वोमेन और हरियाणा वोमेन के बीच में खेला जाना है। इंपॉर्टेंट मुकाबला है, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करेंगे। जल्दी बिना बकवास किए हुए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे किसको किसको अपनी टीम में आप लेकर के जा सकते हो, किसको ड्रॉप कर पाते हो। हालांकि जिम्बाब्वे आयरलैंड का कल ODI का मैच भी है, तो इसको भी हम लोग फॉलो करने वाले हैं। कमेंट में बताना कि अगर आपको इसकी टीम चाहिए तो ही मैं आपको telegram पर दूंगा, वरना टीम नहीं आएगा अगर आप बताते हो तो, ठीक है। telegram से नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जा करके ज्वाइन कर लेना भैया, ठीक है। अब चलो मैं डिस्कस करके आपको बताता हूँ दिल्ली वोमेन और हरियाणा वोमेन के प्लेयर के स्टैट्स। तो फर्स्टली देख लो, ये जो दिल्ली वोमेन की जो टीम है ना, पिछले साल जो परफॉर्मेंस की थी वो इनका लास्ट के 5 मैच में 3 मैच ये विन करके आ रही थी और 2 मैच इन्होंने हार रखे थे वनडे में, ठीक है। बाकी मैंने यहाँ पर सारे प्लेयर का स्टैट्स लिख रखा है, लेकिन देखो इससे आपको ज़्यादा कोई प्रॉफिट होने वाला है नहीं, because ये पुराना पिछले साल का स्टैट्स है। नए में जो इन्होंने मैच खेल रखे वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या उनका परफॉर्मेंस रहा है, ठीक है। उससे आपको हाईली समझ में आ जाएगा कि आप किसको अपने टीम में लेकर के जाओगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, किसको ड्रॉप करोगे, किसको ट्राई करोगे, ठीक है। तो चलो जो नया स्टैट्स है उसके हिसाब से हम लोग टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। तो गाइज दिल्ली वोमेन ने अभी तक 2 मैचेस खेल रखे हैं, ठीक है। उसमें कौन कौन से प्लेयर ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया है वो मैं आपको बता देता हूँ। वैसे मैंने रिसेंटली रिकॉर्ड लिख रखे हैं पिछले साल का, लेकिन उससे ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा। वैसे मैं आपको लास्ट में डिस्कस करके बता दूंगा कि किसको किसको अपने टीम में आप लेकर के जा सकते हो। तो दिल्ली वोमेन की जो टीम है वो कर्नाटका की टीम से खेली और आराम से मैच को विन कर गई। कर्नाटका वोमेन की टीम ने यहाँ पर 121 रन करके 8 विकेट इन्होंने बनाया, मतलब 8 विकेट के नुकसान पे इन्होंने 121 रन बनाया और 122 रन आराम से चेस कर गई 19 ओवर के करीब में दिल्ली वोमेन की टीम। अब ये दिल्ली वोमेन की तरफ से ये देखने वाली बात रहेगी कि स्कोर कौन कौन से प्लेयर ने किया है। श्वेता सहरावत का देखोगे तो 0 रन पे यहाँ पर आपको स्कोर करते हुए दिख रही हैं, ओपनिंग करते हुए आपको दिख जा रही हैं। प्रतीका रावल 4 रन यहाँ पर स्कोर करते हुए दिख रही है। प्रिया पुनिया कैप्टन है इस टीम की, लेकिन प्लेयर वाइज बहुत ही दमदार है और इनका 40 रन का स्कोर है। प्लेयर वाइज अब अपनी टीम में लेकर के जाना प्रीफर करना, पिछले बार मेरी टीम की ये कैप्टन भी थी तो थोड़ा ध्यान रखना। तनिषा सिंह 35 रन आपको स्कोर करते हुए दिख रही है। आयुष सोनी 14 रन का स्कोर करते हुए दिख रही है और बाकी जो सारे नीचे से प्लेयर है ना, कुछ खास यहाँ पर स्कोर करते हुए नहीं दिख रही है। तो यहाँ से जो परफॉर्मेंस आपको करके दे रही है वो है प्रिया पुनिया और तनिषा सिंह। तो दोनों प्लेयर पर थोड़ा ध्यान रखना, प्लेयर वाइज बहुत अच्छे खासे प्लेयर आपके लिए बनने वाली हैं। अब देखते हैं कि विकेट कौन निकाल जा रही है। तो विकेट जो निकाल के आ रही है वो सोनी यादव है, आपके लिए अच्छे खासे पिक बनने वाली है सोनी यादव। इनको बिल्कुल भी ड्रॉप करने के बारे में मत सोचना, प्लेयर वाइज बहुत अच्छे खासे प्लेयर आपके लिए बनने वाली है। परुनिका सिसोदिया का देखते हो तो 4 ओवर में 22 रन करके 1 विकेट है इनका, तो ये भी अच्छे खासी बॉलर है। <coughs> सिमरन बहादुर भी आपके लिए अच्छे खासी पिक बनने वाली है, 4 ओवर में 21 रन करके 1 विकेट है। प्रिया मिश्रा बहुत तगड़ी वाली बॉलर। तो ये जो 4 बॉलर है ना, सोनी यादव, परुनिका सिसोदिया और सिमरन बहादुर और प्रिया मिश्रा, ये 4 बॉलर को मैं अपने टीम में प्रीफर बहुत ज़्यादा करने वाला हूँ। चारों में से मैं किसी को भी ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ। तो ये चारों मेरी टीम में बैठने वाली है। आयुष सोनी थोड़ा बहुत बैटिंग बॉलिंग कर लेती है और मेधावी बिधूड़ी मुझे ओके ओके प्लेयर लगी हैं। तो मैंने आपको ये जो पहला मैच बीता है उसके बारे में मैंने डिस्कस कर दिया आपको। अब जो दूसरा मैच इनका खेला गया था वो कौन सा था वो मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे ढंग से समझ में आ जाए। दिल्ली वोमेन की टीम बड़ौदा वोमेन की टीम से खेली लास्ट वाला मैच, ठीक है। उसमें भी 8 विकेट से जीत गई।
बड़ौदा वुमेन की टीम 166 रन बनाई और 170 रन चेस कर गई यहाँ पर इन्होंने 42 ओवर के गेम में। अब यहाँ पे देखोगे ना तो दिल्ली वुमेन की जो तरफ से स्कोर किया है इन्होंने, प्रिया पुनिया ने किया, कैप्टन थी मेरी, और प्लेयर वाइज तो बहुत तकड़ वाली प्लेयर है ये। प्रतिका रावल का देखोगे तो 30 रन आपको बनाते हुए दिख रही है। तनिषा सिंह 20 रन, और ये रन आउट हो गई है तनिषा सिंह, लेकिन प्लेयर बहुत ही दमदार है, नहीं तो स्कोर बहुत अच्छा खासा कर जाती। और आयुष सोनी आपको प्लेयर वाइज बहुत अच्छा खासी प्लेयर आपके लिए बनने वाली है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में अगर देखोगे तो 3 विकेट मिल रहा है किसको, परुनिका सिसोदिया को। हालांकि सोनी यादव और यहाँ पे सिमरन बहादुर को विकेट नहीं मिला है, लेकिन प्लेयर बहुत ही दमदार रहने वाली है। प्रिया मिश्रा को यहाँ पर विकेट है, आयुष सोनी को विकेट है, और मलिका खत्री यहाँ पर 2 विकेट निकाल रही है, लेकिन ज़्यादा कुछ खास इनका रिकॉर्ड है नहीं, लेकिन प्लेयर आपके लिए दमदार रहने वाली है। मधु धामा को यहाँ पर 1 विकेट मिल रहा है। तो जो मैं बॉलिंग सेक्शन से जिसको लेकर के जाने वाला हूँ वो हमारे लिए होने वाली है परुनिका सिसोदिया, आयुष सोनी और यहाँ पे मलिका खत्री को शायद मैं अपने टीम में प्रीफर करने वाला हूँ, ठीक है, जो मैंने आपको बताया है। अब चलो जो मैंने स्टैट्स लिख रखा है वहाँ से मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। पहले हम लोग हरियाणा वुमन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइस पहले हम लोग एक एक करके सारे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं हरियाणा वुमन की तरफ से, सारे के बारे में डिस्कस करेंगे। देखोगे ऑलराउंडर सेक्शन पे तो आपको प्रियंका शर्मा दिखेंगी, जो भी पहले ऑलराउंडर प्लेयर है ना हरियाणा वुमन में, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रियंका शर्मा है, एक एक विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट आपको हर मैच में निकालते हुए दिखेंगी। मेरे टीम में 100% बैठने वाली है, मैं बिल्कुल भी इनको ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, तो मैं तो अपनी टीम में इनको लेकर के जाने वाला हूँ। उसके बाद आती हैं शीतल राणा, इनका देखते हैं कैप्टन है इस टीम की, इनका परफॉर्मेंस कैसा है। देखोगे तो रिसेंटली मुकाबले में इनको कुछ खास कोई मैच में विकेट नहीं मिला है, तो मेरे टीम में शीतल राणा का जगह नहीं बन पा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं प्रियंका शर्मा फर्स्ट एक करके, उनका देखोगे तो इनका भी विकेट अच्छा खासा है, हर मैच में विकेट है। आप देख सकते हो यहाँ पे प्लेयर वाइज आपके लिए बहुत अच्छा खासा प्लेयर बनने वाली है। हालांकि झारखंड वुमेन से खेला है इन्होंने, बंगाल वुमेन से खेला है, उत्तराखंड वुमेन और रेलवे वुमेन से खेला है, तो हर मैच में इनको विकेट मिल रखा है प्रियंका शर्मा फर्स्ट को। तो प्रियंका शर्मा और क्या बोलते हैं, प्रियंका शर्मा फर्स्ट और विरसा भट्टीवाल जो इनका नाम था, इनका जो रिकॉर्ड है ना, इनका बहुत अच्छा खासा है, 14 58, 1 रन 0 विकेट। तो कुल मिलाकर के ज़्यादातर आपको बैटिंग से नहीं, सॉरी बॉलिंग से नहीं, ज़्यादातर आपको बैटिंग से पॉइंट देते हुए दिखेंगी, तो थोड़ा देख लेना। और महिला में 58 रन का स्कोर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कोर माना जाता है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में अगर देखोगे तो जो भी इनके टीम में प्लेयर है, ज्योति यादव कुछ खास इनका नहीं है। श्वेता शर्मा का देख लेते हैं, इनका परफॉर्मेंस कैसा है, तो इनका देखोगे तो 3 विकेट है, बाकी 0-0 विकेट है, फिर 2 विकेट है और फिर 3 विकेट है। तो श्वेता शर्मा आपके लिए अच्छे खासी पिक बनने वाली है। 2 मैच को छोड़ दो ना तो 8 विकेट है इनका कुल मिलाकर के 3 मैच में, तो ध्यान रखना, बहुत अच्छे खासी प्लेयर आपके लिए साबित होने वाली है। उसके बाद पूजा फोगाट का देख लेते हैं, तो इनका कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं लगा है, ठीक है। उसके बाद आती है त्रिवेणा वशिष्ठा, अगर इनका देखोगे तो इनका भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, हालांकि 2 मैच इन्होंने खेले हैं, एक एक विकेट इनको मिल रखा है, प्लेयर वाइज आपके लिए अच्छी खासी बन सकती हैं। सुमन गुलिया का देखोगे तो ओके ओके पिक में आ जाती हैं, ठीक है। अगर यहाँ देखोगे इनके बॉलिंग डिपार्टमेंट तो 1 विकेट, फिर विकेट नहीं मिला, फिर 1 विकेट, फिर विकेट नहीं मिला, फिर विकेट नहीं मिला, और इस मैच में 31 रन का इन्होंने स्कोर किया था। तो सुमन गुलिया को अभी के लिए ज़्यादा मैं प्रीफर नहीं करूँगा। हालांकि अगर हरियाणा वुमेन की टीम पहले पहले बॉलिंग करती है तो शायद मैं इनके बारे में थोड़ा ज़्यादा प्रीफर करूंगा और अपने टीम में लेकर के जाऊंगा। सविता मलिक का देखते हो यहाँ से तो रिसेंटली जो इनका परफॉर्मेंस है 2 विकेट, फिर यहाँ पर 0-0 विकेट है, फिर 1 विकेट 0 विकेट, तो कुल मिलाकर के मैं इनको भी अभी के लिए प्रीफर नहीं करने वाला हूँ। हालांकि खेलती है या नहीं खेलती है प्लेइंग 11 में, ये थोड़ा सोचने वाली बात रहने वाली है। अमनदीप कौर मेरे टीम में नहीं रहेंगी। उसके बाद आते हैं थोड़ा बैटिंग सेक्शन पे कि बैटिंग सेक्शन से आपके लिए कौन से प्लेयर साबित बढ़िया हो सकती हैं और किनको अपने टीम में आप लेकर के जाओगे और आपके लिए अच्छे खासे पिक बनने वाली हैं, ठीक है। तो वो सारे प्लेयर पे हम लोग थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। हालांकि अभी जो भी मैंने आपको 3-4 प्लेयर का इनका जो नाम दिखाया है, इनमें से कोई भी कोई किसी का भी खास स्टैट्स है नहीं, ठीक है। मैंने आपको दिखा दे रहा हूँ एक एक करके सारे प्लेयर का। तो यहाँ देखो, यहाँ एक भावना ओहलान करके हैं, 38-0, 101 रन का बंदी है, पारी खेल रखी है। प्लेयर वाइज बहुत अच्छा खासा प्लेयर आपके लिए बनने वाली है। बाकी 13-1 रन है इनका, तो थोड़ा ध्यान रख लेना, ज़्यादा कुछ हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। रीमा सिसोदिया का देखोगे तो यहाँ पर आपको 27 और 43 रन का स्कोर करती हुई दिख रही हैं। तो यहाँ से जो मैं किसी को लेकर के जाऊँगा तो वह रीमा सिसोदिया है। भावना ओहलान को थोड़ा बहुत मैं प्रीफर कर सकता हूँ, आपके लिए अच्छे खासी पिक बन सकती हैं। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से देखोगे तो श्वेता शर्मा आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी। बाकी यहाँ से कोई भी मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगी है। और यहाँ से मैं ऑलराउंडर सेक्शन पे प्रियंका शर्मा को प्रीफर करूंगा। बाकी यहाँ से कोई मुझे कुछ खास प्लेयर कोई नहीं लगी है, ठीक है। और मैंने दिल्ली वुमेन की तरफ से मैंने आपको सारे प्लेयर के स्टार्ट्स दिखाए हैं। चलते हैं जल्दी से ड्यूलेंट टीम के ऊपर, देखते हैं किसको अपनी टीम में लेकर के जा पाते हैं, किसको ड्रॉप कर पाते हैं। फटाक से जल्दी से एक अच्छी सी ड्यूलेंट की टीम क्रिएट करते हैं और उसके बाद डिसाइड करते हैं किसको अपनी टीम में रखना है, किसको ड्रॉप करना है। I hope अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे। तो भैया वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया हो ना तो जल्दी से लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोज़ाना इसी तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलने वाले हैं। और सब्सक्राइब कर लोगे ना तो और भी ज़्यादा आपके लिए प्रॉफिट बनने वाला है, because जो भी इंपॉर्टेंट वीडियो होते हैं वो मैंने आपको वीडियो में कवर करके देता हूँ। और सब्सक्राइब कर लोगे तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ताकि आपको फर्स्ट इंप्रेशन में नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाएगा। अब आते हैं टीम के बारे में बात करते हैं कि स्मॉल लीग की टीम आगे कैसी होनी चाहिए। तो यहाँ से देखोगे तो यहाँ से लक्ष्मी यादव आपको दिखेंगी, बाकी मुझे और कोई खास प्लेयर कोई दिख नहीं रही है विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो मैं इनको अभी के लिए प्रीफर करने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन पर आते हैं तो प्रिया पुनिया को मैं लेकर के जाऊँगा। हालांकि आपके लिए जो मलिका खत्री हैं आप इनको ट्राई कर सकते हो। बी ओचलान है, मैं इनको लेकर के जाऊँगा, हालांकि इन्होंने एक मैच में शतक भी मार रखा है और मेरे टीम में बैठ जाएंगी भैया। और प्रतिका रावल है, आप इनको ट्राई कर सकते हो, बट यहाँ से मैं अभी के लिए एम खत्री को भी प्रीफर नहीं करने वाला हूँ, because last वाले मैच में मार गई थी, लेकिन इस मैच में शायद ही आपको स्कोर करते हुए दिखे, तो थोड़ा ध्यान रखना। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो सिमरन बहादुर को मैं लेकर के जाऊँगा। और यहाँ पे देखोगे ना तो तनिषा सिंह है, आपके लिए अच्छे खासी पिक बनने वाली है। आयुष सोनी को मैं लेकर के जाने वाला हूँ। फिर यहाँ देखोगे तो मधु सिंह धामा है, बट अभी के लिए मैं प्रीफर इनको किसी को भी नहीं करने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन पे आते हैं तो यहाँ से सोनी यादव आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है। फिर यहाँ देखोगे तो परोनिका सिसोदिया को आप लेकर के जाओ, आपके लिए अच्छी खासी पिक बन जाएंगी। फिर यहाँ देखोगे तो अमनदीप कौर को मैं नहीं रखने वाला हूँ अपनी टीम में। प्रिया मिश्रा आपके लिए अच्छी खासी टीम में प्रीफर करने वाली प्लेयर बन जाएंगी, तो आप इनको लेकर के जा सकते हो। उसके बाद जो आती है ना यहाँ से श्वेता शर्मा को रख लो अपनी टीम में, अच्छे खासे पिक आपके लिए बन जाएंगी। फिर यहाँ से आपको रखना है तो पूजा फोगाट को रख लो। इस हिसाब से अभी के लिए ये टीम हो गई है। बिल्कुल भी हमारी final team नहीं है, final team आपको telegram पे मिलेगा। और कैप्टन वाइस कैप्टन जो भी मैंने बताया है उसी हिसाब से हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन डिसाइड करेंगे। telegram से जाकर के ज्वाइन हो जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जुड़े रहोगे तो फटाक से आपको नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहेगा, तो आप टीम वगैरह भी लगाते रहोगे। तो जल्दी मिल जाएंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।